आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा रूल देने वाला हूँ जिसको यूज़ करके हम अपनी procrastination को बहुत कम कर सकते हैं। procrastination हम सबको होता है और उसके पीछे जो रीज़न है वो यही है कि जब हम कोई काम करने का सोचते हैं और हम नहीं कर पाते हैं तो वो चीज़ हमारे अंदर एक ऐसा thoughts क्रिएट करती है और वो thoughts कहीं ना कहीं हमारी और भी जो एरियाज़ हैं लाइफ के वहाँ भी प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। लेकिन ये जो रूल है ये आपको वहाँ से निकाल सकता है। ये रूल कहता है कि जब आपको procrastination हो तो आप उस काम को टू मिनट में ही करने का सोचिए, सिर्फ ज़्यादा मत करिए, टू मिनट्स का ही करने का सोचिए। अब हमारे माइंड में क्वेश्चन आएगा कि दो मिनट करके उस काम को मैं ऐसा क्या प्रोडक्टिव कर लूँगा और क्या ये चीज़ सस्टेनेबल है। तो मैं आपको बता दूं, इस रूल के पीछे जो साइकोलॉजिकल प्रोसेस है वो यही है कि हमें एक हैबिट क्रिएट करनी है। हमें टू मिनट, I know कि दो मिनट करके हम कुछ बड़ा नहीं कर देंगे, कुछ प्रोडक्टिव नहीं कर देंगे, लेकिन हम उस दो मिनट को रोज कर रहे हैं डेली बेसिस पर, कंसिस्टेंसी बेसिस पर, जिससे हम उस टाइप के इंसान बन रहे हैं, हम उस टाइप के पर्सन बन रहे हैं जो दो मिनट उस काम को करवा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं मेडिटेशन करना चाहता हूँ तो मुझे क्या करना है, मुझे कंफर्टेबल जगह बैठ जाना है, अपनी आंखें बंद करनी है और अपनी ब्रेथ को ऑब्जर्व करना है वाइल इनहेल और एक्सहेल, और दो मिनट तक ऐसे ही मुझे ऑब्जर्व करते रहना है और बाद में अपनी जो आईज हैं वो ओपन कर लेनी है, है ना। तो सिंपल सा टू मिनट का स्टेप था, लेकिन मैं इसको डेली बेसिस पर करूंगा। मैं यहाँ ten, twenty, thirty minutes meditation नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं उस टाइप का पर्सन बनना चाह रहा हूँ जो डेली बेसिस पर मेडिटेट करता है, चाहे दो मिनट ही करता हो। लेकिन अगर ये चीज़ हमने कर ली और हमारी हैबिट डेवलप हो गई तो सच में हम अपने टाइम को भी ग्रेजुअली बढ़ा सकते हैं। वो इतना मैटर नहीं करता है, मैटर करता है कि हैबिट बन जाना। इसका जो कंसेप्ट है इस रूल के पीछे वो यही है कि हम जब भी हमें procrastination हो, जब भी हमें कुछ भी हो, तो हम उस काम को कर दें, थोड़ी देर के लिए करें लेकिन रोज़ करें, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि हमारे अंदर procrastination होएगी नहीं। कोई भी काम हो, कैसा भी काम आ जाए हमारे सामने, अब हम आरा-, आराम से उसको कर सकते हैं, क्योंकि one minute two minute is not a big deal, right. कोई भी उसको कर सकता है मजे मजे में। तो I hope ये वीडियो आज आपकी हेल्प की होगी और आपको समझ में आया होगा कि कैसे procrastination साइकिल से बाहर निकला जाए। बड़े स्टेप लेने से अच्छा है कि हम छोटा स्टेप लें और उसको डेली बेसिस पर करें, जिससे हम उस टाइप के इंसान बन जाएंगे जो डेली मेडिटेट करता है, डेली रीडिंग करता है, डेली एक्सरसाइज करता है और डेली अपनी लाइफ को एंजॉय करता है।